जी welcome back good healthy morning. आज बड़ी इंपॉर्टेंट टिप है जी, बड़ी अच्छी टिप है, बड़ी Healthy टिप है हर इंसान के लिए। हर इंसान इसको फॉलो कर सकता है, इसमें कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है, आपको कुछ नहीं, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको कोई डिजीज़ है, कोई नहीं, किसी को कोई डिजीज़ है तो वो नहीं फॉलो कर सकता। ये चीज़ जो है सब फॉलो कर सकते हैं। अच्छा, मैं आपको टिप बताने नहीं वाली, पहले हम चलेंगे जी Healthy Morning टिप की तरफ। जी व्यूअर्स, आज की टिप जो है वो हेडेक के बारे में है, सर के दर्द के बारे में। वैसे तो हम इसके लिए कोई हेड मसाज कराता है, कोई सर में कोई तेल डालता है, कोई बाम लगाता है, कोई दवाई खा लेता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, सो जाता है। लेकिन एक टिप जो आपको वर्किंग कंडीशन में भी रखेगी, सिर्फ आपको ट्वेंटी मिनट्स स्पेयर करने हैं। अब वो ट्वेंटी मिनट्स आपको कैसे स्पेयर करने हैं, अगर आप घर में तो बड़ा आराम से कर सकते हैं। कुछ ख़वातीन अक्सर सुबह उठती हैं तो उनके सर में बस दर्द ही होता है, वो सारा दिन उनका चलता रहता है। तो एक बड़ी ही सिंपल सी टेक्निक कह सकते हैं, अगर आप वो अपना लें रोज़ाना, तो नहीं कह सकते, अगर आप रोज़ाना करना चाहती हैं that's totally up to you, लेकिन अगर आपके सर में जब बाकी में दर्द हो रहा है तो आप ये कर लें तो आपको काफ़ी रिलीफ मिल जाएगा। अच्छा, टिप जी बड़ी आसान है। सबसे पहले आपने सर धोया बहुत अच्छे से, सारे बाल सब कुछ गीले हो गए, सब आपने बहुत अच्छे से धोया। फिर आपने क्या किया, वो पतला सा वो कॉटन का नहीं होता टावल, पतला कॉटन का टावल, वो आपने अपने सर के अराउंड में लपेट लिया। धोने के बाद लपेट के रखिएगा। ठीक, फिर आपने करना क्या है कि नीम गर्म पानी नहीं, नीम गर्म पानी से थोड़ा सा और जो उससे ज़्यादा गर्म होता है, उस पानी को आपने एक टब में लिया है, जैसे भी लिया, और उसमें अपने पाँव डिप करके आप बैठ गई ट्वेंटी मिनट्स तक। और आपने जो सर का जो टॉवल था वो हर टेन मिनट्स के बाद आपने उसको पलट दिया या चेंज कर दिया, उल्टा पुल्टा करते ना बस उसको जब आप बैठे ना वहाँ पे दो से तीन बार करना पड़ेगा। एंड आप फिर आप देखेंगे कि आप कितना रिलीफ फील कर रही हैं। आपके सर का, आपने सर में जो सर में जो हेडेक था, हेडेक तो सर में ही होता है, आपका जो हेडेक था वो आपको रिलीफ होता नज़र आएगा। आपको लगेगा कि आपको दवाई की ज़रूरत नहीं है एंड अब आप फंक्शनल कंडीशन में आ गए हैं। इसके साथ साथ कुछ लोग जो हैं वो एक और चीज़ भी करते हैं, वो पानी में थोड़ा सा लीमू डाल के वो भी पीते हैं, वो भी सर का दर्द जो है रिलीफ करता है। तो वो अब आपकी मर्ज़ी है कि आपने वो पीना है कि नहीं पीना। कुछ लोग पी पाते हैं, कुछ लोग नहीं पी पाते, कुछ लोग उसमें चीनी डालते हैं, कुछ शहद डालते हैं। वो आपकी मर्ज़ी है कि आप चीनी या शहद या बग़ैर वो डाले भी पी लें। अच्छा ये रहता है कि हम थोड़ा सा शहद डाल के पी लें। ये सर के दर्द की चीज़ बड़ी आसान सी टेक्निक है, अगर आप ये अपना लेंगे तो आपके सर का दर्द जो है वो ख़त्म हो जाएगा। अच्छा जी, वक्त हो गया है पोल के सवाल का, तो चलते हैं पोल के सवाल की तरफ।
जी व्यूअर्स, अब वक्त हो गया है हमारे पोल के सवाल का। अच्छा जी, इसका एक बैकग्राउंड है। अब आप लोग कहेंगे कि ये क्या बात, तो ये तो अंडरस्टूड है कि कौन करता है। अक्सर चीज़ें अंडरस्टूड हैं, अक्सर चीज़ें हम लोग समझते हैं कि गलत हैं, अक्सर चीज़ें हम लोग समझते हैं कि सही हैं, लेकिन वो सिर्फ समझ तक ही रह जाता है। एप्लीकेशन का जब वक्त आता है तो वो कुछ और ही हो रहा होता है और उसकी वजह से काफ़ी सारे लोग सफ़र करते हैं। बहुत ज़्यादा बातें हम कहते हैं कि ये तो इस्लाम में है, ये तो रिलीजन में है, ये तो इसमें है। भाई ये कहने की बात आपके वो लोगों के मुंह से रह जाती है। जब वो लोग काम करने लगते हैं, जब उस चीज़ पे एक्ट करने लगते हैं, तो फेल उनका जो होता है वो उनके कॉल से बहुत ही डिफरेंट होता है। कॉल फेल में तजाद आपने सुना होगा। आपका आप सोचते कुछ और है, सबको बताते कुछ और है, एडवाइस कुछ और करते हैं, लेकिन जब आप खुद करने पे आते हैं तो कुछ और ही कर रहे होते हैं। तो जी हमारा पोल का सवाल जो है वो आज है कि हक महर की रकम जो है वो कौन मुकर्रर करता है, लड़के वाले या लड़की वाले? कहने को तो लड़की वालों का हक है, कहने तो लड़की वालों को करनी चाहिए, लेकिन आपने भी सिचुएशंस देखी होंगी जहाँ पे लड़की वाले मुकर्रर करते हैं तो लड़के वालों का क्या हाल होता है। अब क्यों ऐसा होता है? अगर आप हर चीज़ में इस्लाम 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 करें, इस्लाम के हिसाब से आप निकाह भी कर रहे हैं, इस्लाम के हिसाब से आप शादी भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, यहाँ पे भी आप इस्लाम को ले आए कि हक महर जो लड़की का हक है, तो फिर लड़के वाले क्यों मुकर्रर करते हैं इसको? खैर वो आ, हर जगह डिपेंड करता है, उसके अपने वेरियस रीजंस हैं। ये रीजंस आप लोग हमें बताएंगे क्या रीजंस हैं, आ, कैसे बताएंगे मैं आपको भी बताती हूँ। पहले चल के देखते हैं इसका जवाब, कुछ लोगों ने हमें इसका जवाब दिया है, पहले चल के वो देखते हैं।
ये लड़की का हक होता है।
लड़की वालों को।
ये तो लड़की वाले करते हैं, लड़के वाले भी मानते हैं, लड़की वाले करते हैं।
वो लड़की का हक होता है।
नाजायज़ तो नहीं चाहिए, उसका जो हक जितना हक है उतना देना चाहिए ना।
ये जो शरीय हिसाब पे है, जिस तरह शरीयत कहती है उस तरह।
हक महर तो लड़की का हक होता है ना।
लड़की की बच, वो मतलब उसकी एक सिक्योरिटी होती है।
अगर नहीं समझ में आता है तो ना निकाह करे, लेकिन ये लड़की की जो डिमांड है वो होनी चाहिए।
जी अब हम मैं आपको बताती चलूँ कि हमारा जो सेगमेंट है, जो हमारा लाइफस्टाइल का सेगमेंट है, इसमें जो मेंटल Health पे हम बात करते हैं, फ्राइडे के दिन नौशीन शहजाद साइकोलॉजिस्ट हमारे साथ मौजूद होती हैं, तो वो आज भी मौजूद हैं। सबसे पहले हम उनको welcome करेंगे जी, फिर और बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
कैसी हैं आप?
बिल्कुल ठीक ठाक।
बिल्कुल ठीक ठाक।
जी।
अच्छा नौशीन, देखिए हमारा ये जो सवाल है, इसके पीछे जो है एक साइंस है, एक अजीब व गरीब सी साइंस है, ठीक है। अब ये क्या है, ये कैसे है? अच्छा पहले हम लोगों को बता दें कि आप लोग इसका जवाब कैसे दे सकते हैं। जी आप हमें ईमेल करके दे सकते हैं healthy morning at health dash T V dot T V और फेसबुक पे W W W dot Facebook dot com slash health T V dot T V. और फ़ोन लाइंस भी ओपन हो चुके हैं क्योंकि अब हम मेंटल Health पे बात करेंगे, जिसमें हम पेरेंटिंग स्किल्स पे बात करेंगे। लेकिन पहले ये जवाब जो है मैं इनसे लूँगी। मैम आप बताइए कि हक महर की रकम सेट करने का हक किसको है?
एक्चुअली हक तो ख़वातीन को है, लड़की वालों को है या लड़की को है, बिल्कुल।
लड़की वालों को, उनके उसके पेरेंट्स को। हम्म।
मगर बात यह है कि ये एक शादी एक मुआहिदा होती है, शादी एक एग्रीमेंट है दो पार्टीज़ के दरमियान, और हर एग्रीमेंट में कोई सिक्योरिटी होती है कि सिक्योरिटी क्या होगी।
हाँ बिल्कुल। लेकिन ये लड़के का लड़के का सोशल इकोनॉमिक स्टेटस देख के हक महर मुकर्रर किया जाता है ना। ये ना हो कि बेचारा लड़का जो है वो बहुत ही लो सोशल इकोनॉमिक्स है और लड़की वालों ने रख दिया एक करोड़। That is not possible ना, दिस इज़ नॉट right.
जी, ये तो देखिए, ये जो आप जो बात कर रही हैं ना, ये बड़ा इंट्रिकेट मसला है।
हम्म
इसमें वैसे तो हमें उलमा की राय लेनी चाहिए, क्योंकि ये जो आप छोटे छोटे सवाल कर रही हैं, चूँकि मैंने इसके बारे में पढ़ा नहीं हुआ, तो ये चीज़ तो आपको एक आलिम बहुत अच्छे तरीके से बता सकते हैं, ठीक है।
हम्म सही।
मगर जितनी बात हमें पता होती है, क्योंकि एक्चुअली हम नहीं, हम कॉमन सेंस यूज़ नहीं कर सकते यहाँ पे, क्योंकि जब दो पार्टीज़ के दरमियान मुआहिदा है, ठीक है, लड़का और लड़की, इनकी शादी होने जा रही है, इन दोनों के दरमियान एक रिटन मुआहिदा तहरीर हो रहा है, तो कॉमन सेंस कहाँ से आ गई?
लेकिन ये कॉमन सेंस की भी तो बात है। आलिम तो चले हमें बता देंगे, कॉमन सेंस भी तो है। हम्म सही। हम्म
फिर तो उसूल काम करेंगे। अगर वो लड़का और लड़की क्रिश्चियन मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं तो उस मज़हब के असूल हैं।
हाँ ये भी है तो उसके अच्छा मैम इस पे ना इस पे हम ना थोड़ी सी और बात करते हैं, वो ना वक्त जो है ना छोटी सी ब्रेक है।
जी। जी। जी ज़रूर, बिल्कुल।
बहुत ही छोटे से ब्रेक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट मसला है जो हमने आज रेस किया है, इसका जवाब आप लोगों से ज़रूर चाहिए। छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं और आपका जवाब लेते हैं।